हे वाट्स अप गाईज आज हम कुछ इस टाइफ की फोटो एडिटिंग करेंगे इसमें मैंने जितनी भी बैक्ग्राउंड प्यांजी यूच की हैं मैं उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूआ और हाँ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूब करना चैनल पर नहीं आये हो तो चैनल को ससकाइब करने लेगा और चैनल की बैल आइकन को चड़ू दवा देना तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की और simple दोस्तो आपको अपना background कर लेना पिक्सार्ट में open open करने के बाद जाना है add photo पर add photo पर जाने के बाद आपको वाला photo लेना है जिसका आपने background remove कर रखाओ दोस्तो आपको background remove करना नहीं आता है तो दोस्तो मैं description link दे दूंगा आप महा से जाके देख लेना तो simple दोस्तों आपको अपने background पर इसे set करना है उसके बाद simple आपको कर देना है done done करने के बाद दोस्तों जाना है add photo पर दुवारे से और इस बार आपको महादेब के hand की png लेनी है इसे लेने के बाद आपको अपने photo पर इसे set करना है कुछ इस तरह से दोस्तों और set करने के बाद simple आपको जाना है eraser में eraser में जाने के बाद दोस्तों इसका बागी का हिस्सा मैं erase कर लूँगा जो के lining सी आ रही है दोस्तों अभी तक channel को subscribe नहीं किया तो दोस्तों subscribe कर दो और bell icon को भी जरूँ दवा देना simple इसके बाद कर देना है आपको done done करने के बाद दोस्तों इस बाद जाना है आपको sticker में sticker में जाने के बाद ये rain की png है दोस्तों मैं इसकी इसकी लिंक आपको description में दे दूँँआप महा से जाके download कर लेना इसकी opacity आपको कम रखनी है और eraser पर जाना है जो face पर बाकी का status का आ चुका है मैं उसे erase कर लूँँआ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरूर करना तो simple दोस्तों erase करने के बाद कर देना है आपको done done करने के बाद अपने इसाफ साफ को इसकी opacity रख लेनी है जहां आपको अच्छा लगे इसके बाद simple कर देना है आपको done done करने के बाद दोस्तों इसे आपको gallery में कर लेना है save बाकी इसकी color grade हम light room में करेंगे simple दोस्तों आपको light room में कर लेना अपना photo open open करने के बाद जाना है आपको lights में lights में जाने के बाद दोस्तों इसका contrast में बढ़ा लुआ क्योंकि फोटो थोड़ी फीकी सी लग रही है contrast बढ़ाने के बाद इसकी highlight को में कम रखूँगा shadow को में थोड़ा बढ़ा लुँगा और इसकी white को में थोड़ा कम रखूँगा और black को में थोड़ा कम रखूँगा इसके बाद जाना है आपको colors में colors में जाने के बाद दोस्तों इसके temperature को में थोड़ा कम रखूँगा और इसकी tint को में थोड़ा कम रखूँगा और दोस्तों मैं इसके बाइबरेंस को थोड़ा बढ़ा लूँगा और इसकी दोस्तों सैचुरेशन को भी मैं थोड़ा बढ़ा लूँगा ठीक है दोस्तों फिर आपको जाना है कलर ग्रेड में जाने के बाद दोस्तों सैडो में जाना है सैडो में जाने के बाद इसकी सैच जाना है आपको mid tone में, mid tone में जाने के बाद इसके saturation को आपको art रखना है, और इसकी हुई को थोड़ा बढ़ा देना है, कुछ इतना, ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद जाना है आपको highlights में, highlights में जाने के बाद दोस्तों, इसका saturation को आपको art रखना है, और इसकी highlight यानि को थोड़ा बढ़ा देना है, simple दोस्तों कर देना है, done, फिर जाना आपको इस वाले टूल में, इसकी clarity को थोड़ा बढ़ा देना है, ठीक दोस्तों, इसकी big net को भी थोड़ा में बढ़ा दूँआ, जिससे मेरे photo focus आए, उसे feather को भी मैं थोड़ा कम रखूंगा, और simple दोस्तो को भी बढ़ा लो, masking को बढ़ा लूँआ, ठीक है दोस्तों, simple दोस्तों, इसमें इतना ही काम था, दोस्तों, वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करके ज़रू जाना, और share भी कर देना, और दोस्तों, चैनल को भी subscribe कर देना, दोस्तों, झाल